गाइस टाइम आ चुका है एक एक्सरसाइज को, और ये एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग इसलिए होने वाली है क्योंकि इस एक्सरसाइज में हम लोग एक गेम बनाने वाले हैं और गेम का नाम है rock paper सीजर। जी हाँ, सही सुना आप लोगों ने। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर जल्दी से एक फाइल बना लेते हैं और उसका नाम मैं रखूँगा ट्यूटोरियल 51.c। काफ़ी आगे आ चुके हैं हम इस कोर्स में। मुझे कमेंट में गाइस बताइए कि आप लोगों ने इसके कितने वीडियो देखे हैं इस कोर्स के। ट्यूटोरियल की स्पेलिंग मैंने शायद गलत कर दी है, ट्यूटोरियल 51.c। अब यहाँ पर मुझे आप लोगों के कमेंट का इंतजार रहेगा, मुझे ज़रूर बताना कितने वीडियोस आप लोगों ने देखे हैं इन 51 वीडियोस में से, आउट ऑफ 51 आपने कितने देखे हैं। और उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने C programming की इस प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो जल्दी से एक्सेस करके इसको बुकमार्क कर लें, सेव कर लें, कुछ भी आप लोग कर सकते हैं, अपने पास संभाल के रख लें, क्योंकि इसी प्लेलिस्ट में मैं आगे के वीडियोज़ को ऐड करूँगा। अब आ जाता हूँ यहाँ पर आपको एक्सरसाइज का क्वेश्चन अच्छे से समझाता हूँ क्या है। एक्सरसाइज का क्वेश्चन समझाने से पहले यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ दिखाना चाहता हूँ और वो मैं आप लोगों को दिखाऊँगा यहाँ पर एक रैंडम नंबर जनरेट करके, और यहाँ पर हम लोग टाइम डॉट एच लाइब्रेरी का इस्तेमाल करेंगे। मैं ये नहीं कहूँगा कि चीज़ें यहाँ पर कॉम्प्लिकेट होती जा रही हैं, मैं ये कहूँगा कि आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ रही है और उसी के साथ साथ हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा चीज़ों को आगे लेके जा रहे हैं। तो आप लोग को S T D L I B dot H को इंक्लूड करना है और टाइम डॉट एच को इंक्लूड करना है। अब ये क्या है, ये हेडर फाइल्स हैं और इनके कुछ फंक्शंस को हम लोग इस्तेमाल करेंगे। कैसे करेंगे मैं आप लोग को दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि रैंडम नंबर कैसे जनरेट किया जाता है। ये एस रैंड नाम का एक फंक्शन होता है S T D L I B dot H के अंदर। यहाँ पर अगर आप लोग टाइम नल लिख देते हैं तो क्या होता है, अब देखो होता क्या है, मैं आप लोग को समझाता हूँ। सबसे पहले मैं आप लोग को एक रैंडम नंबर जनरेट करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोग सिर्फ एस रैंड टाइम नल लिख दें। अभी हम बात करेंगे क्या है, किस तरह काम करता है, क्या चीज़ है, ऐसा क्यों लिखा। उसके बाद आप लोग यहाँ पर लिख दीजिए printf the random number between 0 to 100 is, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं रैंड, और उसके बाद आप लोगों को लिखना है परसेंट, यानी कि मॉड्यूलो ऑपरेटर का हम लोग इस्तेमाल करेंगे। उसी के साथ साथ आप लोग को यहाँ पर लिखना है 100, और उसके बाद आप लोगों को लिखना है, आप लोगों को सेव कर देना है, इसको रन करना है। और यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि क्या होता है कि random number between 0 to 100 is 7। फिर से रन करता हूँ और अब आया 23, अब आया मेरे पास 27, अब आया मेरे पास 33, अब आया 36। तो मैंने आप लोगों को यहाँ पर दिखाया कि रैंडम नंबर किस तरह जनरेट करते हैं। अब अगर मैं यहाँ पर 100 की जगह 3 लिख दूंगा तो क्या होगा, मैं 100 की जगह अगर यहाँ पर 3 लिख दूंगा तो ये देखो 0 से लेके 3 तक मुझे दिखाएगा। देखो 2 दिखाया इसने, फिर उसके बाद इसने 0 दिखा दिया अब यहाँ पर, फिर इसने वापस से मुझे यहाँ पर 1 दिखाया, यहाँ 1 दिखाया, 1 दिखाया, 1 दिखाया, 1 दिखाया, 2 दिखाया, 2 दिखाया, और यहाँ पर ये मुझे दिखाता ही जा रहा है, जैसे कि आप लोग देखें नंबर। अब यहाँ पर जिस तरह मैंने आप लोग को अभी रैंडम नंबर जनरेट करना सिखाया है, आप लोग को ये सब यूज़ करके एक गेम बनाना है। लेकिन उससे भी पहले एस रैंड के बारे में मैंने आप लोगों को नहीं बताया।
एसरैंड एक इनपुट लेता है और उसको हम बोलते हैं सीड, और ये जो टाइम नल है ये टाइम इन सेकंड्स रिटर्न करता है। अब अगर यहाँ पर मैं मान लो 45 लिख दूँ और उसके बाद इस प्रोग्राम को रन करूं तो हमेशा मुझे एक ही नंबर मिलेगा। देखो दो मिला अभी यहाँ पर, वापस से रन करूंगा फिर से दो मिलेगा, वापस से रन करूंगा फिर से दो मिलेगा। और जितनी बार आप इस प्रोग्राम को रन करेंगे उतनी बार आप लोगों को अलग-अलग नंबर नहीं सेम नंबर मिलेगा, क्योंकि हम लोगों ने एस रैंड के अंदर जो सीड होता है रैंडम नंबर जनरेट करने का वो हमने फिक्स कर दिया है। टाइम जो है एक ऐसी चीज़ होती है जो कि चेंज होती रहती है, टाइम तो आगे बढ़ता जाता है, टाइम को तो कोई नहीं रोक सकता, इसीलिए हम लोग टाइम दे देते हैं उसको, एस रैंड को कहते हैं कि भाई आप टाइम ले लो एज एन आर्ग्यूमेंट और आप क्या करो मुझे एक रैंडम नंबर जनरेट करके दे दो टेकिंग इनटू अकाउंट ये वाला सीड। अब यहाँ पर मैं लिख देता हूँ srand takes seed as an input and is defined inside stdlib.h। अब यहाँ पर मैं अगर कंट्रोल दबा के srand पे क्लिक करूँ, देखो stdlib.h खुल गई है और यहाँ पर ये मुझे दिखा रहा है कि कहाँ पर srand मैंने डिफाइन किया है। अब जैसे कि आप लोगों ने यहाँ पर देखा, मैंने आप लोगों को बताया कि हम लोगों ने टाइम यूज़ किया है और हम लोगों ने काफ़ी चीज़ें यूज़ करी हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर मैं आप लोगों को एक चीज़ और दिखाता हूँ। अगर मैं ये देखना चाहूँ कि टाइम कहाँ पर सेव्ड है तो कंट्रोल दबा के मैं इसको क्लिक करूँगा तो टाइम डॉट एच खुल गया। तो हम लोग क्या करेंगे, अलग-अलग फंक्शंस का इस्तेमाल करेंगे और वो अलग-अलग फंक्शंस अलग-अलग हेडर फाइल्स में डिफाइंड होंगे। यहाँ पर मैं एक काम और कर सकता था, मैं यहाँ पर एक इंट जनरेट रैंडम नंबर नाम से एक फंक्शन लिख सकता था, नंबर, और यहाँ पर ये क्या लेगा, एक इंटीजर नंबर लेगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये क्या करेगा, जनरेट करेगा एक रैंडम नंबर, कहाँ से कहाँ तक, ये जनरेट करेगा रैंडम नंबर आपका ज़ीरो से लेके एन तक। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा क्या, मैं यहाँ पर लिखूँगा रिटर्न रैंड, और उसके बाद रिटर्न रैंड लिखने के बाद मैं क्या करूँगा, रिटर्न रैंड लिख के मैं परसेंटेज कर दूंगा एन, और ये रिटर्न वैल्यू हो जाएगी इसकी, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, ये जो एस रैंड वाली लाइन है इसको ऑल्ट दबा के और अपने एरो की से ऊपर करूँगा, और अब मैं अगर यहाँ पर अपना जनरेट रैंड वाला जो नंबर है, फंक्शन है, उसको कॉल करूँ, generate G E N E R A T E random number, और मान लो मैंने इसको फाइव दे दिया, और मैं जैसे इसको फाइव दूंगा, ये देखो यहाँ पर ये टू ज़ीरो टू हंड्रेड नहीं ज़ीरो टू, यहाँ पर मैं फाइव करूँगा इस बार, तो मैं जैसे ही रन करूँगा इसको, देखो मेरा फंक्शन काम कर रहा है। अब मैंने ये फंक्शन आप लोग को बना के तो दे दिया है, लेकिन आप लोग को एक्सरसाइज में करना क्या है, आप लोग को एक्सरसाइज में करना ये है कि आप लोगों को एक गेम बनाना है, और गेम का नाम है क्रिएट rock Paper scissors game. आप लोग को ये गेम बनाना है। अब ये rock paper सीजर गेम क्या होता है, देखो इसमें क्या होता है कि दो प्लेयर्स होते हैं। आप लोग को मालूम होगा, मुझे मालूम है कि 90% ऑफ द पीपल को मालूम है, लेकिन फिर भी मैं डिस्कस करना चाहूँगा एक बार और। प्लेयर वन सबसे पहले बोलेगा कि वो क्या चुनता है, रॉक चुनता है, Paper चुनता है या फिर सीजर चुनता है। तो आप लोग को करना क्या है, प्लेयर वन, यहाँ पे प्लेयर टू हमारा कंप्यूटर है बाय द वे, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ पहले ही, हमारा प्लेयर टू जो है वो कंप्यूटर है। अब प्लेयर वन क्या करेगा, मान लो उसने चुन लिया रॉक, ठीक है, और इसने जो चुना वो हमारे कंप्यूटर को ऑब्वियसली नहीं मालूम है, ठीक है। तो हमारा कंप्यूटर क्या करेगा, इन तीनों में से एक रैंडमली चुन लेगा rock Paper एंड सीजर में से। मान लो हमारे कंप्यूटर ने चुना सीजर्स, ठीक है, और जैसे ही हमारा कंप्यूटर सीजर्स चुनेगा क्या होगा, सीजर्स काट देता है, रॉक जो होता है वो सीजर्स को काट देता है। कुछ ऐसा समझ लो कि अगर आप लोग कैंची से पत्थर को काटोगे तो कैंची का नुकसान होगा, तो इसलिए प्लेयर वन को एक पॉइंट मिल जाता है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ प्लेयर वन गेट्स वन पॉइंट, ठीक है। इसी तरह ये जो गेम होता है वो तीन बार चलता है और तीन बार में से जो सबसे ज़्यादा पॉइंट लेकर जाता है वो जीत जाता है। तो रॉक वर्सेस सीजर्स में से कौन जीतता है, रॉक विंस, सॉरी मुझे यहाँ पर लिखना है रॉक विंस। उसी के साथ साथ हमारा अगर यहाँ पर Paper वर्सेस सीजर्स है तो सीजर्स जीत जाता है हमारा, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली जो कैंची होती है वो कागज़ को तो काट ही देती है। अब हमारा Paper कहाँ जीतता है, Paper हमारा जीतता है रॉक से। अगर रॉक और जो Paper है उन दोनों की लड़ाई हो तो Paper जीतता है, क्योंकि कुछ ऐसा होता है कॉन्सेप्ट कि Paper, Paper जो होता है वो रॉक को कवर कर देता है, तो रॉक जो है मतलब दिखता ही नहीं है, फिर कुछ पता नहीं। अगर आप लोग को मालूम हो कि ऐसा क्यों होता है मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, और मुझे ये भी बताएं कि रॉक वर्सेस सीजर्स में से रॉक क्यों जीतता है। अगर ये जो मैंने रीज़न बताया वो गलत है तो मुझे बताएं, मैं ज़्यादा ये गेम वगैरह खेले तो है मैंने बट ज़्यादा नॉलेज नहीं है, तो आप लोग मुझे ज़रूर बताएं कि रॉक वर्सेस सीजर्स में से रॉक क्यों जीतता है, Paper वर्सेस सीजर्स में से तो क्लियर है, लेकिन Paper वर्सेस रॉक में से Paper क्यों जीतता है ये भी मुझे आप लोग नीचे कमेंट में ज़रूर बताएंगे तो अच्छा लगेगा। चलो यहाँ पर ज़्यादा हम लोग गेम की डिटेल्स में नहीं जाएंगे, इतनी डिटेल्स काफ़ी हैं इस प्रोग्राम को लिखने के लिए। अब हम लोग करेंगे क्या, एक प्रोग्राम लिखेंगे जो कि क्या करेगा, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ write a C program to allow user to play this game three times, three times with computer, log the scores of computer and the player. आपको प्लेयर और कंप्यूटर दोनों के स्कोर्स को सेव करना है वेरिएबल के अंदर। Display the name of the winner at the end, display the name of the winner at the end. End में आप लोगों को विनर का नाम घोषित करना है, ये आप लोग को लिखना है। अब यहाँ पर एक आध चीज़ें और मैं बता देता हूँ, नोट्स में डाल देता हूँ वो मैं। नोट्स में ये है कि you have to display name of the player during the game, during the game, take input input from the user, ठीक है, take input from the user, take user's name, as an input from the user. आप लोग को पूछना है कि उसका नाम क्या है इंसान का जो कि खेल रहा है गेम, और उसके बाद आप लोगों को उसका नाम डिस्प्ले कराना है। आप लोग को लिखना है, जैसे हैरी खेल रहे हैं अगर, तो आपको लिखना है हैरी, हैरी टर्न, और उसके बाद आप हैरी क्या चुनना चाहता है, rock Paper या सीजर, और उसके बाद आप लोग को लिखना है कंप्यूटर्स टर्न। कंप्यूटर टर्न में कंप्यूटर्स टर्न तो जल्दी आ जाएगा क्योंकि ऑटोमेटिकली खेलेगा कंप्यूटर, लेकिन हैरीज का हैरीज टर्न है उसको सोचना पड़ेगा थोड़ा क्या चलूँ। लेकिन ये गेम रैंडम होता है, लेकिन खेलने में बड़ा मज़ा आता है, मैंने काफ़ी खेला हुआ है। तो मैं आप लोगों के प्रोग्राम का इंतज़ार करूँगा और मैं आप लोगों के प्रोग्राम के थ्रू खेलूँगा। काफ़ी दिल से अच्छा लगेगा अगर खेलूँगा ये गेम इतने दिनों के बाद। तो मैं यहाँ पर फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर देता हूँ ताकि जो सारी चीज़ें हैं वो आ जाएँ। ये फंक्शन आप लोग को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, सारी डिटेल्स मैंने आप लोग को बता दी हैं। आप लोग को एकदम सिंपल रखते हुए इस प्रोग्राम को बनाना है और ये प्रोग्राम आप लोग फिर यूज़ करें गेम वगैरह खेलने के लिए, और प्रैक्टिस भी अच्छी हो जाएगी। और कहीं अगर आप लोग कॉलेज वगैरह में, स्कूल वगैरह में अगर आप लोग इसको दिखाएंगे गेम को, ऑब्वियसली लोग इसको अप्रिशिएट करेंगे क्योंकि एक रियल वर्ल्ड चीज़ है कि होती हुई दिख रही है चीज़। ऐसा नहीं है कि कोई बोरिंग सा प्रोग्राम है जो कि कुछ जनरेट कर रहा है। यहाँ पर आप लोग को रियल वर्ल्ड एक गेम बना के आप लोग दे रहे हैं सी प्रोग्राम के थ्रू। तो हमने यहाँ पर अपनी game programming में कदम रख दिया एक तरह से देखा जाए तो। हाँ, हमें मालूम है कि ग्राफिक्स वगैरह भी यूज़ किए जा सकते हैं, लेकिन हमने game programming की दुनिया में कदम रख दिया है। मैं चाहता हूँ कि सब लोग इसको सॉल्व करें और मुझे नीचे इस बार चैलेंज एक्सेप्टेड लिख के आप लोग ज़रूर दें। इस वीडियो के लिए कम से कम आप लोग प्लीज़ ज़रूर नीचे चैलेंज एक्सेप्टेड लिखें। हर एक्सरसाइज में बहुत कम लोग सॉल्व कर रहे हैं क्वेश्चन। मैं चाहता हूँ इस बार सबसे ज़्यादा कमेंट्स आएँ इस वीडियो में और लोग लिखें चैलेंज एक्सेप्टेड। ऐसा मैं इसलिए चाहता हूँ आप लोगों से ताकि मुझे ये पता चले कि आप लोग को इस तरह के इनिशिएटिव्स अच्छे लगते हैं और मैं इस तरह की और चीज़ें लेकर आऊँ आगे। तो हो सकता है आगे हम कोई अच्छा फुली फ्लेज्ड अच्छा वाला गेम बनाएं जो कि आप लोग खेलें, मतलब आप लोग बहुत ही दिल से खेलें और एडिक्ट हो जाएं। अब ये मुझे मालूम है ये गेम ऐसा नहीं है कि आप एडिक्ट हो जाएं इस गेम से, लेकिन अच्छा गेम है, बच्चे हो सकते हैं एडिक्टेड। तो आप लोग इसको बनाएं और इसको खेलें और अपने हाथों से बनाए हुए गेम को खेलेंगे। जैसे होता है ना, अपने हाथों से बनाया हुआ खाना सबको अच्छा लगता है, खुद बनाया है आपने तो, और अगर वो थोड़ा सा कम टेस्टी भी होता है तब भी अच्छा लगता है। उसी की तरह ये भी है, आप लोग अगर इसको खेलेंगे काफ़ी मज़ा आएगा। उसी के साथ साथ मैं चाहूँगा कि आप लोगों ने अगर ये वीडियो बीच में से देखा है तो आप लोग ये C programming के कोर्स को ज़रूर एक्सेस कर लें। आप लोग देखें भले ही एक वीडियो पर डे, दो video per day, but bookmark करके रख लें इस प्लेलिस्ट को, सेव करके रख लें प्लेलिस्ट को, क्योंकि बहुत ही कम लाइकली है कि अगर आप लोग सर्च करके वीडियो तक आते हैं और उसके बाद फिर आप लोग दो वीडियो देखकर चले जाते हैं तो आप लोग कोई प्लेलिस्ट हो सकता है गुम जाए और आपको वापस कभी मिले ही ना। इसीलिए इसको सेव करके अपने पास रख लीजिए। किसी भी तरह से आप लोग कोई भी तरीका यूज़ करें सेव करने का, बुकमार्क कर लें, या फिर ये ऑप्शन आता है कि यहाँ पर प्लेलिस्ट को सेव करने का, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जो भी आप करना है, जिस तरह से सेव करना है आप लोग की मर्जी है, आप कर सकते हैं। अ, अभी के लिए इस वीडियो में गाइस इतना ही। मैं इंतज़ार करूंगा और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस वाली एक्सरसाइज के लिए। सो मुझे बताना कैसी लगी एक्सरसाइज कमेंट में, और सब लोग चैलेंज एक्सेप्टेड ज़रूर से लिख देना। Thank you so much guys for watching this video. इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना, and I will see you next time.